दोस्तों आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा गूगल शीट के एक ज़बरदस्त फंक्शन के बारे में जिसका नाम है flatten function. ये दोस्तों गजब का फंक्शन है, इसका यूज़ कैसे करते हैं गूगल शीट में वो आज की इस video में हम जानने वाले हैं। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन देता हूं। दोस्तों मेरा नाम है अमित और मैं आपसे लोग का स्वागत करता हूं आपके अपने इस चैनल tech gyan amit में। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियोज़ को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप ये मेरा वीडियो Facebook पे देख रहे हैं तो मेरे Facebook पेज को भी लाइक कीजिएगा। तो दोस्तों विदाउट टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इसे समझने के लिए सबसे पहले हम लोग चलते हैं अपने गूगल शीट में और ये किस तरीके से काम करता है इसको हम पहले समझ लेंगे। जैसे कि दोस्तों हम लोगों ने ट्रांसपोज का यूज़ करना तो आप सभी लोगों को पता होगा, ये एक्सेल में भी काम आ, हम लोगों ने इस फंक्शन को यूज़ किया है, गूगल शीट में भी इसका यूज़ हम लोग करते हैं। तो ट्रांसपोज जिस तरीके से काम करता है लगभग उसी तरीके से ये flatten function भी काम करता है, बट ये थोड़ा उससे डिफरेंट होता है। वो क्या होता है मैं आपको दोनों एग्जाम्पल के रूप में दिखाऊंगा। मतलब आप इसे जो होता है पूरी तरीके से ट्रांसपोज नहीं कह सकते हैं, ये उससे थोड़ा डिफरेंट काम करता है। तो काम किस तरीके से करता है मैं दोनों फंक्शन को यहाँ करके आपको एक बार दिखा देता हूँ। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर कुछ डेटा को टाइप कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ ए और यहाँ पे मैंने बी और इसी तरीके से मैंने यहाँ पे कुछ सी और यहाँ पे मैंने डी और यहाँ पे इस तरीके से मैंने कुछ डेटा को इस तरीके से आ, मैंने सेक्रेट करके यहाँ पे सेग्रीगेट कर दिया है। और अभी मैं आपको इसको यूज़ करके दिखाता हूँ कि ये किस तरीके से मतलब हम ट्रांसपोज और फ्लैटन का यूज़ करना मतलब कैसे होता है, दोनों का के बीच में क्या डिफरेंस है वो अभी हम देखेंगे। उसके बाद फिर हम जानेंगे कि फ्लैटन का हम प्रैक्टिकल यूज़ कहाँ पे कर सकते हैं। तो अभी ये थोड़ा सा बेसिक आइडिया लीजिए, उसके बाद हम डिटेल में प्रैक्टिकल यूज़ भी इसको जानेंगे। तो हम यहाँ पर सबसे पहले टाइप कर लेते हैं फ्लैटन। फ्लैटन को अभी हम टाइप नहीं करते हैं, इससे पहले हम जो था आपको एक बार ट्रांसपोज दिखाते हैं, उसके बाद मैं फ्लैटन को दिखाऊंगा। तो इसके लिए हम यहाँ पे सबसे यूज पहले यूज़ करते हैं ट्रांसपोज। ट्रांसपोज क्या करता है आप सभी लोगों को पता होगा, ये हॉरिजॉन्टल को वर्टिकल और वर्टिकल को हॉरिजॉन्टल में कन्वर्ट करता है। तो सबसे पहले इसके लिए ये अरे के रूप में काम करता है। तो हम ये जहाँ तक हमारी डेटा है मैं उस डेटा को सेलेक्ट करता हूँ और ब्रैकेट को क्लोज करके इंटर दबाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो ए और उसके बाद जो यहाँ पे डी है, मतलब ये जो हॉरिजॉन्टल डेटा था इसको वर्टिकल में कर दिया और जो वर्टिकल जो मतलब जो वर्टिकल था इसको हॉरिजॉन्टल में लेके आया यहाँ पे इस तरीके से। तो अब मैं आपको जो होता है इसे flatten function के थ्रू दिखाता हूँ कि फ्लैटन एक्चुअल में काम कैसे करता है। तो यहाँ पे हम टाइप करते हैं, ये अभी फ्लैटन है, ये flatten function जैसे ही मैंने टाइप किया यहाँ पे फ्लैटन आ गया और ये एक तरीके का अरे फंक्शन है। तो आप अगर इसे जो होता है यहाँ से आप टाइप करके भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप जो होता है इंसर्ट में भी जा कर के यहाँ पे मैं आपको इसको अभी और भी दिखा दूंगा ये ऑप्शन आपको कहाँ मिल जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे ये फार्मूला अभी मैं इसको हटाता हूँ यहाँ से, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ ये ऑप्शंस आपको और भी कहाँ मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको जाना है डेटा में और यहाँ से आपको जाना है यहाँ डेटा वैलिडेशन में। एक मिनट मैं आपको बताता हूँ कि किस, ये रहा आपका इंसर्ट के फंक्शन ऑप्शंस में। यहाँ पे आपको अरे में जाना है, ये अरे है और यहाँ पे आपको ये फंक्शन मिलता है flatten function. तो ये यहाँ से भी आपको मिल जाएगी। और दूसरी बात, आप यहाँ जनरली टाइप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं फ्लैटन और ब्रैकेट को कर लेते हैं ओपन। तो flatten function का जो सिंटैक्स है, ये जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे मैं इसको विजिबल कर लेता हूँ। ये होता है रेंज और रेंज वन और रेंज टू, मतलब इसे ये रेंज में काम करता है। तो अब हमें करना कैसे है कि ये हमको एक रेंज को सेलेक्ट करना है। जैसे मान लीजिए हमारी जो डेटा है, इस डेटा को हम सेलेक्ट करते हैं, जहाँ तक हमारी डेटा है इसको हमने सेलेक्ट किया और इस रेंज को मैंने जो होता है क्लोज़ की ब्रैकेट को और एंटर दबा दिया। तो अभी इसने काम कैसे किया ये देखिएगा, यहाँ पे ए डी और ई और बी और सी और एफ। जस्ट मैं आपको थोड़ा सा नीचे करके दिखाता हूँ, ये थोड़ा ज़्यादा हो गया है, मैं डाउन एरो का यूज़ कर लेता हूँ यहाँ पे। अब ये देखिए वो जो सारी जो डेटा जो डिफरेंट डिफरेंट कॉलम्स में थी और डिफरेंट रोज़ में थी उसको एक सिंगल कॉलम में ला दिया है। तो आए आपको ये समझ में आया होगा जबकि क्या होता है, ट्रांसपोज यहाँ पे और डेटा को हॉरिजॉन्टल से वर्टिकल और वर्टिकल से हॉरिजॉन्टल में कन्वर्ट करता है। वहीं फ्लैटन जो होता है डिफरेंट कॉलम्स और डिफरेंट रो की डेटा को एक सिंगल कॉलम में ला देता है। तो flatten function जो होता है का यूज़ हम जो होता है डिफरेंट कॉलम्स की डेटा को सिंगल कॉलम्स में लाने के लिए करते हैं। I hope आपको ये समझ में आ गई होगी। अब हम इसका जो होता है प्रैक्टिकल में यूज़ कैसे होता है वो जान लेते हैं। तो इसके लिए चलते हैं हम अपने जो होता है दूसरे सीट में। ये है हमारे यहाँ पे कुछ डेटा, यहाँ पे मैंने कुछ डेटा बना के रखी हुई है, जहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आइटम नेम नहीं है, एक्चुअल में ये टास्क नेम है, टास्क नेम। तो ये जो टास्क नेम है यहाँ पे ये जो तो कई सारे टास्क हैं, इस टास्क को करने के लिए कई सारे कैंडिडेट जो होता है यहाँ पे मौजूद हैं। तो हमें यहाँ पे एक्चुअल में काम क्या करना है, इस सारे कैंडिडेट्स में हमें ये चेक करना है कि ये कैंडिडेट्स जो होता है कितनी बार मौजूद रहे हैं इस टास्क को करने के लिए। तो अब इस डेटा से हम कैसे काउंट करें, अब एक एक पर्सन को काउंट करना होगा तो ये काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो ऐसी कंडीशंस में हम यहाँ पे फ्लैटन का यूज़ करके इसे हम कैसे कर पाएंगे ये हम देखते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम साइड में चलते हैं और यहाँ पे एक हेडिंग बनाते हैं नेम, और यहाँ से एक हेडिंग बनाते हैं क्योंकि हमें उन पर्सन्स को काउंट करना है कि ये पर्सन्स जो होता है कितनी बार उस टास्क को मैंने टास्क को करने के लिए कितनी बार जो यहाँ पे आए हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम जो होता है इस टास्क में सबसे पहले हम ये चेक करेंगे कि इतनी जो मेंबर्स हैं सबको यहाँ पे हमें लेना होगा। तो इन मेंबर्स को हम कैसे लेंगे इसको आप देखिएगा। यहाँ पे हम यूज़ करते हैं फ्लैटन और इंटर जो होता है मैंने प्रेस की जिससे मेरा जो होता है ब्रैकेट ओपन हो चुका है और ये डेटा को सबसे पहले हम सेलेक्ट करते हैं। तो हमें ये हमारी जो रेंज है तो यहाँ पे हम इस रेंज को सेलेक्ट किया और हमने इंटर दबाया। तो ये जितने भी जो डेटा है वो ये जो डिफरेंट कॉलम डिफरेंट रो में थी वो एक सिंगल कॉलम में आ चुकी है। अब इस डेटा में हमें क्या करना होगा, क्योंकि इस डेटा को अगर आप सही से देखें तो इसमें जो डेटा है ये डुप्लीकेट है, मतलब आप यहाँ सनी देख सकते हैं, यहाँ भी सनी है, इसी तरीके से यहाँ भी सनी है। तो अब हमें क्या करना है कि इस डेटा से हमें यूनिक वैल्यू को निकालना है। तो हम यहाँ से फिर से फॉर्मूले में अपनी चेंजेस थोड़ा सा इस फॉर्मूले में हम चेंज करेंगे और यहाँ पे टाइप करेंगे यूनिक। तो यहाँ से हम टाइप किया यूनिक और अभी हम इस जो यूनिक की जो होता है ब्रैकेट जो होता है फ्लैटन के जो क्लोजिंग ब्रैकेट है उसके बाद लगा करके इंटर कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए वो जितने भी डुप्लीकेट डेटा थे वो यहाँ से हट चुके हैं और केवल यूनिक डेटा ही आ गई है। लेकिन अभी प्रॉब्लम ये आ रही है कि यहाँ पे जो डेटा है उसमें स्पेस भी आ रहा है। तो ऐसी कंडीशंस में इस स्पेस को हटाने के लिए यहाँ पे हम सॉर्ट का यूज़ कर लेते हैं और सॉर्ट और यहाँ पे फिर हम ब्रैकेट को कर देते हैं क्लोज और यहाँ से दबा देते हैं एंटर। तो अभी हमारा जो इस डेटा में से हमने यूनिक रिकॉर्ड को निकाल लिया है, जो कि हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी कि हम काउंट कैसे करेंगे। तो यहाँ पे हमने केवल इस डेटा से जितनी भी यूनिक रिकॉर्ड है वो हमने फ्लैटन का यूज़ करके और इसमें यूनिक और सॉर्ट का यूज़ करके वो हमने यहाँ से निकाल लिया है। अब हमें क्या करना है कि इसमें से हमें काउंटिंग करनी है कि कौन कौन ये जो नाम है किशोर, मंजीत, मनोज, ये सारे लोग जो होता है टास्क, ये जो सारे टास्क हैं इस सब को करने के लिए कितनी बार मौजूद रहे हैं। तो ऐसी कंडीशंस में यहाँ पे हम कैसे काउंट कर पाएंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए हम यहाँ पे यूज़ करेंगे वो सम प्रोडक्ट। तो यहाँ पे सम प्रोडक्ट का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप सम प्रोडक्ट से ही मैं आपको करके दिखाता हूँ। सम प्रोडक्ट और ब्रैकेट को करता हूँ ओपन। और इसको दिखाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा आइडिया देता हूँ कि एक्चुअल में हम लोग करने वाले क्या हैं। तो अभी इसको हम यहाँ से हटा रहने देते हैं और हम यहाँ पे नीचे चलते हैं और यहाँ पे मैं तो एक चीज़ आपको करके दिखाता हूँ, मतलब थोड़ा सा आपको जो तो व्यू क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे हम एक कंडीशन देंगे। कंडीशन क्या देने वाले वो देखिएगा। ये जो हमारी डेटा है इसको हम चेक करेंगे। यहाँ पे जो हमने ये हमारी जो डेटा है इसको हम चेक करने वाले हैं इस डेटा से।
कि ये वाला डेटा, मान लीजिए मुझे अभी ये चेक करना है कि इस डेटा रेंज में जो रेंज है उसमें किशोर कहाँ कहाँ पे है। तो अभी चूँकि हमने ये रेंज पे काम किया है, पूरा रेंज लिया है, तो ये तो सिंगल अगर हम क्लिक करेंगे तो एरर आएगी। चूँकि मैं यहाँ पे आपको करके दिखाता हूँ, देखिए यहाँ वैल्यू एरर आएगी क्योंकि ये अरे का मैटर है। तो यहाँ पे हम फिर इसको एडिट करेंगे और यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट इंटर दबाएंगे और यहाँ पे हम इंटर कर देंगे। तो देखिए जहाँ जहाँ पे मैच खाएगा वहाँ पे ट्रू होगा, जहाँ मैच नहीं खाएगा वहाँ पे फॉल्स आएगा। देखिए यहाँ पे किशोर आ रहा है, चूँकि यहाँ पे आप देखेंगे तो ये किशोर यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे किशोर की यहाँ जहाँ किशोर मिला वहाँ पे ट्रू हो गया, जहाँ पे किशोर नहीं मिला वहाँ पे जो होता है फॉल्स हो गया। सेम इसी तरीके से देखिए इस कॉलम में भी किशोर है तो यहाँ किशोर यहाँ पे आपको इसकी जगह पे ट्रू मिल गया है। तो यहाँ पे इस तरीके से हम कंडीशन लगा करके ये हम चेक करेंगे कि ये जो नाम है हमारा, जो हमने लिस्ट बनाई है नेमिंग नेम की, वो इस डेटा में कहाँ कहाँ पे है। जहाँ पे है वहाँ पे ट्रू आए और जहाँ पे नहीं है वहाँ पे फॉल्स आए। अब इस ट्रू और फॉल्स को हम ज़ीरो और वन में कन्वर्ट कर देंगे। तो ज़ीरो और वन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना होगा, इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे एक ब्रैकेट को ओपन कर लेनी है और यहाँ से एक ब्रैकेट को कर देना है क्लोज, और यहाँ पे आपको दो बार माइनस का निशान बनाना लगाना है जिसे हम कहते हैं कोइंसाइड। तो यहाँ पे जैसे ही आप इस माइनस का यूज़ करते हैं, जहाँ जहाँ पे फॉल्स होगा वो ज़ीरो में कन्वर्ट हो जाएगा और जहाँ पे ये ट्रू होगा वो वन में कन्वर्ट हो जाएगी। तो मैं इसको एक बार इंटर करता हूँ और फिर देखिए जहाँ पे फॉल्स था वो हो गया है ज़ीरो और जहाँ पे ट्रू था वो हो चुका है वन। तो अभी तो ये आपका इस तरीके से आपको अब करना क्या है कि जहाँ जहाँ वन आ रहा है इसको बस आपको जोड़ लेना है और जैसे ही आप जोड़ लेंगे वो आपकी काउंटिंग तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा पर्सन जो होता है वह कितनी बार आया हुआ है। तो इसको जोड़ने के लिए हम कैसे क्या करेंगे, यहाँ पे हम फिर से यहीं पे सम अप्लाई कर देंगे और यहाँ से हम ब्रैकेट को कर देंगे क्लोज और यहाँ पर अब हम दबा देंगे इंटर। तो देखिए पता चल गई कि किशोर इस डेटा में कितनी बार आया हुआ है। अब इसी फॉर्मूले को जो होता है हम यूज़ करेंगे यहाँ पे। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। तो अब जस्ट हम यहाँ पे काउंट में इसी तरीके से हम यूज़ कर लेते हैं और यहाँ पे हम इक्वल का साइन प्रेस करते हैं और यहाँ पे अभी हम टाइप कर लेते हैं सम। सम के बाद यहाँ पे हम टाइप कर लेंगे कोइंसाइड और इसके बाद ब्रैकेट को करेंगे ओपन और ये रेंज को हम पूरा सेलेक्ट करेंगे यहाँ से ये जुलाई तक की डेटा को पूरे रेंज को मैंने सेलेक्ट किया और इक्वल का साइन प्रेस किया और यहाँ से ये जो कॉलम है मेरा जो जे थ्री, इस कॉलम को हम सेलेक्ट करेंगे और ब्रैकेट को करेंगे क्लोज़ और अभी हम सम के भी ब्रैकेट को कर देंगे क्लोज़। और ये चूँकि अब हमारा हो चुका है अरे का मैटर, तो हम यहाँ पे दबा देंगे कंट्रोल शिफ्ट इंटर और के बाद फिर कर देंगे इंटर। तो देखिए ये फार्मूला पूरी तरीके से सारे कॉलम में लगाना है। तो अभी यहाँ पे देखिए ऑटो फिल का ऑप्शन आ रहा है, इसके लिए हम कंट्रोल और इंटर दबा देते हैं। तो ये देखिए सारे रो में फार्मूला अप्लाई हो चुका है। और इस तरीके से हम यहाँ पे काउंट कर लिए कि कौन से कैंडिडेट जो होता है टास्क कितनी बार आए हुए हैं। आई होप आप सभी लोगों को ये वीडियो समझ में आ चुकी होगी। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आप प्रॉब्लम देख रहे हैं कि यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि यहाँ पे ये बी नाइन से बी सिक्सटीन हो जा रहा है। देख रहे हैं यहाँ पे रो का फ़र्क, यहाँ पे रो चेंज हो रहा है और यहाँ सनी का जो होता है यहाँ पे ज़ीरो दिखा रहा है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, ये जो हमारा यहाँ पे ये जो हमने रेंज को सिलेक्ट किया है इसको हम एफ फोर करके लॉक करेंगे और अब दबा देंगे इंटर और इसे कॉपी करके पूरी रो में पेस्ट कर देंगे। तो देखिए अब ये बिल्कुल राइट आ चुका है। तो आई होप आपको ये flatten function किस तरीके से काम करता है आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हुई दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।